Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की पहली वनडे इंटरनेशनल की बात करेंगे। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग कवर करने वाले हैं। इसके साथ साथ KCA women's T twenty, Uttarakhand T twenty, इसके साथ Chhattisgarh T twenty, Odisha T twenty और बहुत सारी टूर्नामेंट चल रही है। सारी के सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर देने वाला हूं। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में एक बजकर तीस मिनट पर Punjab cricket association I S Bindra stadium Mohali में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट वैसे बैटिंग के लिए अच्छी पिच है, लेकिन, अ, नॉर्मली यहाँ पर 250-260 के आसपास स्कोर बन जाता है, इवन 300 के पार भी जा सकता है। लेकिन, अ, बॉलिंग अटैक दोनों ही के पास अच्छा है। अभी हमने देखा श्रीलंका के सामने भी देखा था, और यहाँ पर, अ, ऑस्ट्रेलिया का भी यहाँ पर बॉलिंग अटैक रिसेंटली अच्छा है। तो I think हो सकता है यहाँ पर थोड़ा सा लो स्कोरिंग मुकाबला भी देखे, लेकिन एज एक्सेप्टेड कि यहाँ पर 250 प्लस तो बनना चाहिए। चेजिंग रिकॉर्ड में यहाँ पर ज़्यादातर, अ, पिछले पाँच मैच की बात करूँ जिसमें से दो बार चेजिंग कर, अ, पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती, तीन बार यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम ने जीती, तो ये तो कहना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। बाकी पिछले पाँच मैच की बात करूँ तो पेसर्स को पाँच मैच के अंदर 45 विकेट्स मिली है, स्पिनर्स को मिली यहाँ पर 24, अ, विकेट। तो यहाँ पर, अ, पेसर्स जो है खास तौर पर यहाँ पर पावर प्ले के अंदर थोड़े से इफेक्टेड रह सकते हैं, तो शुरुआत हमारे लिए एक बेहतर रहेगी। स्टार्टिंग, अ, या से लास्ट मैच के अंदर 14 विकेट यहाँ पर पेसर्स ने निकाले थे, स्पिनर्स को सिर्फ 5 विकेट मिले थे। तो हमारा जो ज़्यादातर फोकस है वो हमारा पेसर्स के ऊपर हो, होना चाहिए। लेकिन, अ, इंडिया की बात करूँ तो इंडिया के अंदर हम लोग एक आधे स्पिनर्स के ऊपर रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि, अ, ऑस्ट्रेलिया अगर थोड़ा बहुत स्ट्रगल करेगी तो वो यहाँ पर, अ, स्पिनर्स के सामने ज़्यादा स्ट्रगल करेगी। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करूं तो 146 मैचेस खेले गए इन दोनों टीम के बीच में, जहां पर 54 मैचेस यहां पर इंडिया ने जीती है, 82 मैचेस यहां पर ऑस्ट्रेलिया ने जीते, जहां से 10 मैच यहां पर अबांडोनेड रही है। अभी पिछले आठ मुकाबले की बात करूं तो जिसमें से चार इंडिया जीती है, चार ऑस्ट्रेलिया जीती है। तो मतलब पिछले चार, आ, पिछले कुछ वर्षों से टीम इंडिया ने काफ़ी अच्छा, आ, मतलब कवर किया है, आ, ऑस्ट्रेलिया को। तो I hope कि यहाँ पर भी इंडिया एक अच्छी शुरुआत करेगी। तो हम लोग शुरुआत कर लेते हैं टीम इंडिया की तरफ से यहाँ पर ओपनिंग की। तो ओपनिंग में यहाँ पर ईशान किशन और शुभमन गिल दोनों ओपनिंग आ सकते हैं। वैसे चांसेस के एल राहुल का ही, लेकिन के एल राहुल आई थिंक यहाँ पर 99% ये मिडल ऑर्डर्स में ही खेलेंगे, तो इसके लिए, अ, यही बेस्ट ऑप्शन है ईशान किशन और शुभमन गिल। अगर यहाँ पर के एल राहुल ओपनिंग आ जाते तो ये फिर ईशान किशन नीचे आएंगे, दोनों में से एक चीज़ होने वाली है।
और देखो इंपॉर्टेंस की बात करें तो देखो ईशान किशन अभी रिसेंटली ज़बरदस्त फॉर्म में ये हमने देखा। अभी पिछली टूर्नामेंट के अंदर इनको ज़्यादा मौके नहीं मिले क्योंकि ये बैटिंग से काफ़ी नीचे आते थे, और लेकिन इसके पहले इनको जहाँ पर ओपनिंग करने का चांस मिला था वहाँ पर कंसिस्टेंट थे, तो यहाँ पर इंपॉर्टेंस रहेंगे ईशान किशन। I think हमारे पास दो चॉइस है, देखो ईशान किशन भी है और यहाँ पर के राहुल भी है, दोनों यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे। I think यहाँ से राहुल शायद यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से हो, अगर यहाँ पर राहुल बैटिंग सेक्शन से होते तो हम लोग यहाँ से इन दोनों को लेके जाएंगे, अगर यहाँ पर दोनों विकेट कीपिंग सेक्शन है तो हम लोग किसी एक को लेके जाएंगे। शुभमन गिल की बात करते हैं तो शुभमन गिल के लिए ये होम ग्राउंड होने वाला है क्योंकि आ, पंजाब में मैच है, तो यहाँ पर 121 है, यहाँ पर 27 है, 19 है, 58। पिछला टूर्नामेंट इनके लिए अच्छा रहा, मतलब एशिया कप इनके लिए अच्छा रहा। इसके पहले वेस्ट इंडीज द्वारा इनके लिए इतना अच्छा नहीं गया था, लेकिन एशिया कप इनके लिए अच्छा गया, जैसे तो यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसे तिलक वर्मा जो है ये हमारे लिए एक पंट प्लेयर बनेंगे। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के सामने खेलना इतना आसान नहीं रहेगा इनके लिए, लेकिन रिसेंटली फॉर्म अच्छा है और यहाँ पर इनको टॉप में खेलने का मौका मिल सकता है। इसके अलावा ऐसे श्रेयस अय्यर जो कि रिसेंटली ठीक ठाक फॉर्म में, और बाकी तो ओवरऑल तो मालूम ही है आप लोग को कि ओवरऑल प्लेयर अच्छा है, लेकिन रिसेंटली फॉर्म इतना अच्छा नहीं है। ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से इनके बारे में मैंने पहले आपको बता दिया। सूर्य कुमार यादव वनडे में इतने इफेक्टेड नहीं रहते और वैसे भी ऑस्ट्रेलिया के सामने सूर्य कुमार यादव ने तीन मैच खेले और मज़े की बात क्या है ना कि तीनों के तीनों मैच के अंदर ये जीरो पे आउट हुए हैं। अभी तक ऑस्ट्रेलिया के सामने इन्होंने खाता खोला भी नहीं, तो शायद सूर्य कुमार यादव को लेके जाना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। जडेजा इंपॉर्टेंस है यहाँ पर, अश्विन को आप लोग ट्राई कर सकते हैं। और इसके अलावा देखो शार्दुल ठाकुर रिसेंटली फॉर्म ठीक ठाक है यहाँ पर, विकेट टेकर गेंदबाज रहे यहाँ पर रिसेंटली, तो ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। बाकी बुमराह और सिराज को हम लोग ड्रॉप नहीं कर सकते, ये दोनों के दोनों हमारी टीम के हिस्सा चाहिए और दोनों के दोनों विकेट टेकर गेंदबाज है। खासतौर पर यहाँ पर बुमराह ने ऑस्ट्रेलिया के सामने अच्छा किया है तो भरोसा कर सकते हैं। बाकी बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह मैं आपको टेलीग्राम में दूंगा, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। दो प्लेयर जो कि इफेक्टेड रहने वाले हमारे लिए, मोहम्मद शमी और ऋतुराज गायकवाड़, अगर खेलते हैं तो इन दोनों को लेके जाएंगे। ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया भाई अभी अच्छे फॉर्म में चल रही है। ओपनिंग में यहाँ पर डेविड वार्नर और मिचेल मार्श दोनों ने ओपनिंग दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। वार्नर तो यहाँ से ओपनिंग करेगा ही, और टीम इंडिया के सामने ये भाई साहब यहाँ पर गजब के फॉर्म में होते हैं, चाहो तो इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसे मिचेल मार्श जो कि यहाँ पर रिसेंटली ठीक ठाक है, लेकिन पिछली पिछले दौरे में इन्होंने अच्छा किया था इंडिया के सामने, तो यहाँ पर मिचेल मार्श के ऊपर रिस्क ले सकते हैं और टॉप में भी खेल सकता है, तो ये आपके लिए ये बेनिफिशियल प्लेयर रहेगा। हालांकि ज़रूरत पड़ने पर ये ओवर्स भी करवा सकते हैं, तो इसको ट्राई कर सकते हैं। बाकी Steven Smith very important pick, even captain vice captainship के लिए स्टीवन स्मिथ भी बेस्ट ऑप्शन है। हालांकि जाडेजा और स्टीवन स्मिथ दोनों का यहाँ पर आमना सामना देखना काफ़ी दिलचस्प रहेगा। इसके अलावा ऐसे लबुछाने अच्छे फॉर्म में यहाँ पर 80, 124 यहाँ पर 44 जैसे स्कोर करते हुए आ रहे हैं। ओवरऑल भी काफ़ी अच्छे प्लेयर और टीम इंडिया के सामने भी अच्छा खेलते हैं। एलेक्स कैरी को मैं अभी के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन से हम लोग इंडियन प्लेयर को ही लेके जाएंगे। इसके अलावा ऐसे कैमरून ग्रीन जो कि पिछली बार की बात करूँ तो इन्होंने शुरुआत काफ़ी ज़बरदस्त की थी टीम इंडिया के सामने यहाँ पर, तो इनको ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं क्योंकि ओवर्स वगैरह तो करवाएंगे, प्लस बैटिंग से यहाँ पर मिडल्स में खेल सकते हैं। मैक्सवेल यहाँ पर बैटिंग से थोड़े से नीचे ही आएंगे, साथ में ओवर्स करवाएंगे या नहीं करवाएंगे कंफर्म नहीं है, लेकिन शायद यहाँ पर अच्छी टर्न मिली तो एक दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए नजर आ सकते हैं, आपको ट्राई कर सकते हैं। Marcus Stoinis as a player के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन सजेस्टेबल है क्योंकि रिसेंटली ये ओवर्स वगैरह करवा रहे हैं और जब ये ओवर्स करता है तब यहाँ पर काफ़ी इफेक्टेड रहता है, तो ट्राई करना चाहो कैप्टन वाइस कैप्टन तो ट्राई कर सकते हैं, एज अ प्लेयर ऐसे लेके जाइएगा। बाकी बाकी यहाँ पर पैट कमिंस अच्छे ऑलराउंडर है, इनको लेके जाना है। यहाँ पर मिचेल स्टार्क को लेके जाना है। जंपा को मैं अभी के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा, बाकी आप लोग चाहो तो इनको लेके जा सकते हैं, लेकिन क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको ऊपर ही बताया कि यहाँ पर रन्स अच्छे बनते हैं और साथ में यहाँ पर स्पिनर स्पेसर्स के मुकाबले स्पिनर्स को थोड़ा सा एडवांटेज कम ही रहेगा, तो इसके लिए जंपा थोड़े से रिस्की ज़रूर रहेंगे। ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। वैसे यहाँ पर हाँ, क्योंकि इंडिया के सामने I think पिछली बार या ऐसे इन्होंने कुछ तीन या चार विकेट निकाले थे, I think छः विकेट निकाले, लेकिन वो टी ट्वेंटी में या वनडे में वो कंफर्म नहीं है, लेकिन विकेट निकाले थे यहाँ पर, तो ध्यान में रख सकते हैं। बाकी स्टार्क आपके लिए एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन रहेगा क्योंकि जब भी भाई वर्ल्ड कप ईयर होता है तब ये भाई साहब गजब के फॉर्म में होते हैं। रिसेंटली आप देख सकते हैं इकतालीस के साथ दो विकेट, पंद्रह के साथ तीन विकेट, सोलह के साथ दो विकेट, छत्तीस के साथ दो विकेट और यहाँ पर सात रन के साथ चार विकेट। तो भाई गजब का फॉर्म में यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन कर सकते हैं यहाँ पर मिचेल स्टार्क को। इसके अलावा ऐसे बेंच में से भी कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह telegram channel पे मिलेंगे आपको, तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। कौन इफेक्टेड रहेगा तो ऐसे हेजलवुड शायद यहाँ पर खेल सकते हैं, अगर खेले तो इस प्लेयर को जरूर लेके जाना क्योंकि टीम इंडिया के सामने ये बंदा गजब का खेलता है यहाँ पर और हमेशा विकेट निकालता है, तो इस प्लेयर को जरूर लेके जाना। बाकी सीन एबॉट यहाँ पर आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों इसे एडवांटेज दे सकते हैं। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से हम लोग यहाँ पर के राहुल को लेके जाएंगे। आ, बाकी ईशान किशन भी यहाँ पर हमारे लिए आ, एक ऑप्शनल है यहाँ पर प्लेयर, और I think मैं यहाँ पर एक कुछ बड़ा रिस्क लेते हुए यहाँ पर ईशान किशन को भी ले सकता हूँ, लेकिन ये हम लोग लाइन अप के बाद देखेंगे। अभी के लिए हम लोग यहाँ पर के राहुल को लेके जा रहे हैं। बैटिंग सेक्शन से मैंने यहाँ पर शुभमन गिल, इनके साथ यहाँ पर मिचेल मार्श, डेविड वार्नर और यहाँ पर स्टीवन स्मिथ हमारी टीम का हिस्सा रहे हैं। बाकी आप लोग यहाँ से श्रेयस अय्यर को ट्राई कर सकते हैं, यहाँ पर लबुछाने को ट्राई कर सकते हैं आप लोग। लबुछाने काफ़ी अच्छा प्लेयर है और कंसिस्टेंसी से रन बना सकता है। बाकी रिस्क लेना चाहो तो यहाँ से तिलक वर्मा आपके लिए एक चॉइस बन सकते हैं। बाकी गायकवाड़ अगर खेलते हैं तो ये डेफिनेटली हमारी टीम का हिस्सा रहेंगे। अभी देखो यहाँ पर मैक्सवेल और मिचेल स्टार्क दोनों अनअवेलेबल दिखा रहे हैं, तो ये दोनों शायद अवेलेबल रहेंगे नहीं, तो इनको अभी के लिए लेके जाना मैं यहाँ पर सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि इन दोनों प्लेयर को शायद खेलेंगे ही नहीं। बाकी जाडेजा और स्टोइनिस हमारी टीम का हिस्सा रहेंगे। बाकी आप लोग यहाँ से सी ग्रीन को भी ट्राई कर सकते हैं। अश्विन खास तौर पर यहाँ पर एक मैजिकल गेंदबाज है और ऐसी परिस्थिति में और ऐसी बड़ी टीमों के सामने विकेट निकालना जानते हैं, तो इनको आप लोग ट्राई कर सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में सिराज, बुमराह, इनके साथ यहाँ पर पैट कमिंस और जोश हेजलवुड, क्योंकि स्टार्क नहीं खेलेंगे तो उस कंडीशन में यहाँ पर टीम किन को लेके आएंगी, तो यहाँ पर जोश हेजलवुड को ही लेके आएंगी। तो हेजलवुड काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं और टीम इंडिया के सामने हमेशा वो बल्क में विकेट निकालते हैं, तो इसके लिए यहाँ पर इस प्लेयर को ड्रॉप मत करना आप लोग। टीम की बात करते हैं तो टीम के कप्तान हमारे रहेंगे यहाँ पर डेविड वार्नर, और वाइस कैप्टन की बात करूँ तो वाइस कैप्टन यहाँ पर रविंद्र सिंह जाडेजा हमारे वाइस कैप्टन रहने वाले। भाई खुलजा सिम सिम। बाकी देखो चॉइस की बात करूँ तो यहाँ पर शुभमन गिल है, जिनको लगभग 25 परसेंटेज लोग कप्तान करके आ रहे हैं, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं ऐसा गट फीलिंग हो रहा है कि शायद यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन पेसर्स के सामने वो जल्दी विकेट खो बैठेंगे। बाकी ऐसे राहुल काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, इनके ऊपर भी रिस्क ले सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टनशिप का। बाकी टीम को जिस तरह से रहेगी इसमें कुछ बदलाव वगैरह रहेंगे तो फाइनल टीम टेलीग्राम में दूंगा मैं आपको, तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। बाकी मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी अपनी खुद की टीम बना के अच्छी खासी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।